nagpur और भारत भर के अन्य हिस्सों में मोबाइल उपयोगकर्ता उस समय चिंतित हो गए जब उन्हें एक अप्रत्याशित व्हाट्सएप अलर्ट मिला, जिसमें संदेश था कि आपातकालीन चेतावनी, जिसमें दावा किया गया यह सरकार के दूरसंचार विभाग की ओर से एक परीक्षण चेतावनी है। 20 जुलाई को यह संदेश पाते ही खासकर nagpur के मोबाइल उपयोगकर्ताओं में घबराहट और भ्रम की स्थिति पैदा हो गई। इस संदेश के संबंध में पुष्टि करते हुए जानकारी दी नॉइसटेक की टीम ने और बताया कि हकीकत में क्या है इस चेतावनी संदेश का सच। जानकारी के अनुसार इन संदेशों की अचानक आमद ने मोबाइल उपयोगकर्ताओं को हतप्रभ कर दिया। कई लोग ऐसी सूचनाओं के उद्देश्य और महत्व के बारे में आश्चर्यचकित थे। विभिन्न खोज इंजन प्लेटफॉर्म पर शोध के माध्यम से उपयोगकर्ताओं को जल्द ही पता चला कि ये अलर्ट मुख्य रूप से जनता को खराब मौसम की स्थिति के बारे में सूचित करने के लिए जारी किए जाते हैं। आज सुबह दस बजकर बीस मिनट में देश भर में स्मार्टफोन पर एक आपातकालीन संदेश प्रसारित किया गया था। कई सेल फोन यूजर्स भ्रमित रहे और उन्होंने मैसेज भी डिलीट कर दिया। एक संबंधित मोबाइल उपयोगकर्ता ने टिप्पणी की संभवतः घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि यह गंभीर तूफान और अन्य प्राकृतिक आपदाओं के कारण होने वाली आपातकालीन स्थितियों का अनुकरण करने के लिए एक परीक्षण हो सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप एक विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में जीवन और संपत्ति की संभावित हानि हो सकती है। एक अन्य रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ने देश भर में 20 स्थानों और आसपास के क्षेत्रों में ड्राइव परीक्षण किया। आवाज और डेटा सेवाओं के लिए सेलुलर मोबाइल टेलीफोन सेवा प्रदाताओं द्वारा प्रदान की गई नेटवर्क गुणवत्ता का आकलन करने के लिए ड्राइव परीक्षण आयोजित किए गए थे। भारत के दूरसंचार विभाग से वायरलेस संदेशों के माध्यम से कई गंभीर आपातकालीन अलर्ट प्राप्त होने के बाद nagpur और अन्य शहरों सहित भारत के विभिन्न हिस्सों में नागरिकों में घबराहट और भ्रम की स्थिति पैदा हो गई। कई क्षेत्रों में भारी वर्षा के दौरान अलर्ट भेजे गए, जिससे जनता के बीच अराजकता बढ़ गई थी। आपको बता दें कि ऐसे परीक्षण सरकार द्वारा कार्यान्वित आपदा तैयारियों और प्रतिक्रिया रणनीतियों का एक अभिन्न अंग है। ये नकली आपातकालीन अलर्ट वास्तविक संकट के समय नागरिकों तक महत्वपूर्ण जानकारी के प्रभावी प्रसार को सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण अभ्यास के रूप में काम करते हैं। ऐसे परीक्षण आयोजित कर दूरसंचार विभाग का लक्ष्य अलर्ट सिस्टम, नेटवर्क, बुनियादी ढांचे और सार्वजनिक प्रतिक्रिया तंत्र की तैयारियों का मूल्यांकन करना है। यह उपयोगकर्ताओं को आपातकालीन स्थिति में प्रकृति और प्रारूप से परिचित होने का अवसर भी प्रदान करता है, जिससे आबादी के बीच समग्र आपदा जागरूकता तैयारी में वृद्धि होती है। पर अभी भी संबंधित विभाग की ओर से इस पर कोई अधिकारी अपडेट नहीं आया है।